पलवल के सामान अस्पताल के समीब केसी अस्पताल में अंतरास्टिय महिला दिवस के उपलक्ष में एक निसुल्क महिला स्वास्त जांच केम्प का आयजन किया गया इस केम्प में सेकडों की संख्या में महिलाओं ने अपने स्वास्त की जांच कराई तथा इस केम्प में दवाईयां भी निसुलक वितरित की गई केम्प के दोरान दर्जनों ऐसी महिलाएं पाई गई जिन में रक्त की बेहद कमी थी और उन्हें इलाज की जरूरत है साथ इस केंप में और महिलाओं को जागरुक करने को लेकर डॉक्टर स्रद्दा अगरवाल ने विशेज जानकारी देते हुए बताया केंप में हिस्सा ले रही है और आज हमने अभी तक 31 महिलाओं की चांच कर ली है जिसमें के 10 महिलाओं में काफी खून की कमी पाई गई है जिनका इमोगलोबिन से 6 और 7 ग्राम पाया गया है तो आज अंतर अश्री महिला भी रखते मैं सभी महिलाओं को एक ही संदेश देना चाहती हूँ कि आप लोग ही आगे बढ़के अपना हुथान कर सकते हो तो सभी महिलाओं को स्वैम ही आगे आना चाहिए स्वैम ही जागरूप रहना चाहिए जिससे कि वो अपनी भी और वोसाइटी में सबकी मदद कर पाई गया है तो क्या उन महिलाओं ने कभी भी अपने सारेरिक जांच करवाई या नहीं करवाई तो सबी महिलाएं आपको अशर है हो गई है जानके कि सबी महिलाएं प्रोडवस्ता की थी जिनकी उमर चालिस से उपर थी और अपने स्वास्ते के प्रती उनमें कोई जागुपता नहीं थी तो इस स्केम के जरीए उनमें थोड़ा मोमेंट आया आगे हुआ ऐसा कर पाएंगे कि अपने स्वास्ते के जाएंगे और आज हमने सबी महिलाओं को दवाईयां दी हैं और उनको अगले महिने आने के लिए दुबारा इसी प्रोग्राम में आने के लिए हमने बोला है जिस स्वास्ते का ख्याल रखना कितना अवश्यक है इसके लिए महिलाओं को स्वैम आगे आना होगा और हमें हम इतनी शक्ति का प्रदर्शन करना होगा कि जिससे की कोई भी इस तरीके की हिम्मत ना कर पाए और जो जब महिलाओं घर में सशक्त रहेंगी तो वो सकता है कि पु सातुक्ति अचार को रोगपाए जर तो किस तरह की पहल करनी चाहिए इसमें सरकार भी बहुत तरीके से पहल कर रही है आग और सरकार की तरफ से जो सिक्योरिटी है महिलाओं के लिए वो बढ़ा देनी चाहिए और मुझह लगता है कि इसमें जो बच्चियों के साथ रेप तब की बात आपने बोली है उसमें उनकी जो माए उसमें काहें फूरल होगा इसमें कया विवस्ता को मजबूत करने की जरूरत है आप नियाए विवस्ता को मजबूत करने का तो पहलाा अगर नियाय विवस्ता मजबूत नहीं होगी, अभी जैसे आपने दो खबरे बताई हैं कि दिल्ली में भी हुआ, पलवल में भी हुआ, तो गिरफतारियां भी हुई हैं, निश्चित रूप से उन दोनों केसे में गिरफतारियां हुई हैं, गिरफतारी होने के साथ अगर सी गंग लग जाएगा, एक फांसी के सजा ही सुनाने के लिए, करने के लिए बहुत होगी,